ये हमारे स्वयंभू हनुमान जी हैं, बाल रूप इनका और दक्षिण मुखे हैं। दक्षिण दक्षिण मुखे बहुत कम प्रतिमा देखी जाती है।
कनॉट प्लेस के prachin hanuman mandir के अंदर हम मौजूद हैं। हमारे साथ महंत जी मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं क्योंकि नेपाल से एक लंबा सफ़र तय करके शिलाएं जो हैं, शालिग्राम शिलाएं आई हैं और लोगों ने अपनी आस्था भी दिखाई, जगह-जगह पर उन शिलाओं को पूजा गया। ayodhya पहुंच चुके हैं महंत जी, शिलाएं, कैसा अनुभव, कैसी अनुभूति हो रही?
जैसे सुनने में आया है कि शिला वहाँ से नेपाल से आई है और प्राचीन शिला है, तो अच्छा है, जब लोगों ने इतनी मेहनत करी है तो उसका ज़रूर मंदिर में प्रयोग होना चाहिए उसका ये। और शिला जब इतनी प्राचीन है तो फिर लोगों ने इसको देख परख के ही तो इतनी मेहनत करके लाए हैं। जी।
शालिग्राम जो शिलाएं हैं वो काफ़ी पुरानी हैं और उससे बताया जा रहा है कि बाल रूप जो है वो भगवान श्री राम का और माँ सीता का बनाया जाएगा।
हाँ, जैसे भगवान का जैसे स्वरूप है वैसे उसमें उसको ढाला जाएगा, ये है।
जी।
हाँ, ये
क्या क्या लगता है श्री ram mandir जो है वो बनने जा रहा है, एक आस्था जो है लोगों की बड़ी है।
ये तो बहुत अच्छी बात है। ये तो बहुत दिन से जो प, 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 मामला पेंडिंग था, अब समय आ गया उसका जो है, सब लोग दर्शन करेंगे, लोगों का भला होगा। और ये
क्या लगता है कितना इंतज़ार था लोगों के मन में?
बहुत लंबा इंतजार था, था डिस्प्यूटेड मामला था तो इसलिए थोड़ा डिले हुआ, लेकिन अब ठीक है, सब हनुमान जी बाबा सब ठीक करेंगे।
हनुमान जी जो है वो श्री राम जी के साथ में हर जगह जो है वो विराजमान रहते हैं, तो हनुमान जी का वहाँ पे भी जो है प्रतिरूप दिखाई देगा। जी, तो साक्षात हनुमान जी को ही बताया जाता है कि वो कलयुग में हनुमान जी हैं।
कलयुग में हनुमान जी हनुमान जी का जो है कलयुग में है और वो हर जगह जो है पर, पर अपना जो है मंदिरों में जो है उनका प्रयोग वो रहता है, उपस्थिति रहती है।
बहुत बहुत सारी जगहों पे चमत्कार जो हैं वो देखे भी जा रहे हैं हनुमान मंदिर के। अगर हम बात करें तो इस प्राचीन मंदिर, ये कब से, ये वाला जो प्राचीन मंदिर है कितना साल
ये तो बहुत प्राचीन मंदिर है, सबसे पांडवों के समय की मूर्ति। ये हमारे स्वयंभू हनुमान जी हैं, बाल रूप इनका और दक्षिण मुखे हैं। दक्षिण दक्षिण मुखे बहुत कम प्रतिमा देखी जाती है। तो ये वैसे
महत्व महत्व क्या होता है दक्षिण मूर्ति मूर्ति जो मुखी
हर कार्य सिद्धि के लिए तो दक्षिण का जो है, जब भगवान सीता माता की खोज करने गए थे दक्षिण लगे, तब भी हनुमान जी जो है वो दक्षिण, हाँ हाँ हाँ, और ये तो ऐसे ही हुआ।
दक्षिण दिशा उसके बाद महंत जी यहाँ पे इस मंदिर का जो है वो निर्माण किया गया।
उसके बाद जो है ये तो स्वयंभू हनुमान जी हैं, स्वयंभू हैं। और बाद में ये राजा मान सिंह वगैरह जयपुर के जो थे उनके समय में मंदिर का थोड़ा बहुत निर्माण हुआ था, फिर आहिस्ता आहिस्ता रिनोवेट होता रहा आहिस्ता में।
आज कनॉट प्लेस के अंदर हनुमान मंदिर की जो है वो बहुत मान्यता है, बहुत सारे श्रद्धालु आते हैं यहाँ पे। जी
बहुत मंगल शनिवार को लोग दर्शन करने आते हैं।
हाँ, दर्शन करने आते हैं। जी, आप हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे prachin hanuman mandir के महंत जी जो हमारे साथ जुड़े और जिन्होंने हमें बताया कि श्री ram mandir ayodhya में जो बन रहा है उसको लेके लोगों में कितना उत्साह है, कितनी आस्था जो है वो लोगों के अंदर बढ़ी है और वहीं पे इस prachin hanuman mandir का भी क्या महत्व है, कब इसको बनाया गया था और कैसे जो है ये मंदिर अब इतना विशालकाय मंदिर बन गया है। आप लोगों की क्या है राय, नीचे कमेंट सेशन में जरूर बताएं। जय वीर बजरंगबली।
आप देख रहे हैं सौगंध टीवी, सौगंध वतन की।